UPSC CSE 2023 का ये सवाल है। इसमें कहा है कि किसी तीन अंकों की संख्या ABC को D से गुणा करने पर गुणनफल जो है वो 37DD प्राप्त होता है। तो यहाँ पे बोला है कि A, B और C इसको जब हम D से गुणा करते हैं तो इसका गुणनफल क्या प्राप्त होता है, 37DD, ठीक। जहाँ A, B और C और D भिन्न शून्येतर अंक है, मतलब शून्य से अलग दूसरा अंक है। मतलब ये A, B, C और ये D ये तीनों भिन्न शून्येतर अंक है, ज़ीरो नहीं है, ज़ीरो के सिवा एक, दो, तीन, चार ऐसा कुछ हो सकता है, ये बता दिया है, ठीक। अब यहाँ प्रश्न में क्या है कि A, B, C इन दोनों को जब जोड़ते हैं तो उसका मान क्या आना चाहिए वो बताना है। तो देखिए यहाँ पे सवाल को, ये जब ABC को D से गुणा कर रहे हैं तो 37DD आना चाहिए, ऐसा है। तो हम इसको D को इधर भी ला सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे इंटू है तो इधर भाग चले जाएगा, तो ABC बराबर क्या आएगा, 37DD, इधर गुणा था तो इधर भाग, ये D इस रूप में आएगा। अब इसको सिंपल रूप में कैसे लिख सकते हैं, ये D से भाग देना है, ठीक है, किसको, 37DD को, तो इसको किस रूप में लिख सकते हैं, ये D से भाग देना है किसको, 37DD को, ठीक है। और ये जो ABC दिया है वो क्या होगा, इसका भागफल होगा, ठीक। तो ABC यहाँ पे आएगा, ठीक। ये हो गया उसका क्या, भाजक, भाजक के रूप में, ये हो गया भागफल, ठीक, भागफल के रूप में, और इसको क्या कहते हैं हम, भाज्य, है ना, जिसको भाग देना है वो भाज्य हुआ। तो ये जो D है, और देखिए यहाँ पे भाज्य में भी डी डी है, तो ये जो संख्या है यहाँ पे जो D आएगा ना, D के जगह में जो भी संख्या आएगा, एक चाहे दो चाहे तीन चाहे ऐसा करके नौ तक कोई भी संख्या आए, समान संख्या यहाँ पे भी आना चाहिए और यहाँ पे भी आना चाहिए, ये बता दिया है, ठीक। तो हम यहाँ पे एक से लेके पूरा नौ तक देखेंगे कि कौन सा संख्या आ सकता है, जिसमें कि ये D में अब अगर कोई संख्या रखेंगे तो इन दोनों D में भी वही संख्या आना चाहिए। तो आइए एक एक संख्या को रख के देखते हैं कि कौन सा संख्या आएगा इनमें। शुरुआत हम करते हैं एक से, तो नंबर एक में मैं लिख लेता हूँ एक, ठीक है। एक को जब हम रखेंगे D के जगह में तो ये क्या होगा, ये D, ये थर्टी सेवन एक एक, और यहाँ पे तीन संख्या आना चाहिए ABC। लेकिन अब जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे तीन तो नहीं आएगा, क्योंकि देखिए इसको सॉल्व कर रहे हैं तो ये थ्री, ये थ्री ऐसा करके जाएंगे, ये सेवन, ये सेवन, ठीक। फिर ये एक, तो यहाँ पे एक, फिर आएगा क्या, ये एक नीचे गया तो यहाँ पे फिर एक, तो ये चार अंकों की संख्या बन रही है, जबकि ABC तीन अंकों की संख्या है, ये बता दिया है। तो ये एक तो आएगा नहीं, तो पहला नंबर तो हमारा सही नहीं होगा कि एक तो आएगा ही नहीं, ठीक। अब इसके जगह में दो रख के देखते हैं दूसरा नंबर में, ये दूसरा हम ट्राई कर रहे हैं, यहाँ पे थर्टी सेवन डी डी ये है, डी के जगह में दो रखे तो यहाँ भी दो दो आएगा। अब देखते हैं कि ये तीन अंकों की संख्या बन रही है या नहीं, तो दो एक कम दो ये रखे, ये एक बचा, ये सात यहाँ आया, फिर दो अट्ठे सोलह, ये क्या हुआ, फिर ये सोलह एक बचा, फिर ये दो आएगा दो, दो छः का बारह, ये कटा, फिर ये दो लास्ट है दो, ठीक, ये दो, तो यहाँ पे ये कितना आ रहा है, दो एकम दो, तो ये चार अंकों की बन रही है, ठीक है। यहाँ पे ABC ऐसा तीन अंकों की संख्या बननी थी, लेकिन यहाँ पे चार अंकों की बन रही है, तो ये दो तो नहीं आएगा यहाँ पे, ये भी हमें पता चल गया। अब तीन रख के देखते हैं, तीन रख के देखेंगे तो ये डी के जगह हम तीन रखे, ये थर्टी सेवन, यहाँ पे तीन तीन, ठीक, डी के जगह में। अब ये जाहिर सी बात है, ये देख रहे हैं ये तीन तीन छः तीन नौ, नौ और सात कितना होता है सोलह, तो सोलह तो तीन से भाग नहीं जाता, पंद्रह जाता है, तो ये तो पूरी तरह से भाग नहीं जाएगा, लेकिन फिर भी आप लोगों के मन में ना आए इसलिए मैं इसको भी सॉल्व करके दिखाता हूँ। देखिए तीन एक कम होता है तीन, ये कुछ नहीं बचा, ये सेवन, तीन दूनी छः, एक बचा, ये तीन आया यहाँ, फिर तीन चौक बारह, ये बारह, एक बचा, इसको मैं इधर लिख लेता हूँ, ये तीन आएगा यहाँ, फिर तीन चौक बारह, ये देखिए हासिल एक, ये शेषफल एक बच रहा है, पूरी तरह से भाग नहीं जा रहा है। तो और, और साथ ही साथ यहाँ भी देखिए एक दो तीन चार, चार अंकों की संख्या बन रही है, यहाँ पे तीन अंकों की संख्या बननी चाहिए थी ABC करके, ठीक, तो ये भी नहीं आएगा। अब चार को रख के देखते हैं, यहाँ पे मैं थोड़ा जगह बनाने के लिए इधर से स्टार्ट कर रहा हूँ। ये चौथे नंबर का हम ट्राई कर रहे हैं चार को लेके डी के स्थान पर, तो ये थर्टी सेवन चार चार, ठीक। तो देखिए यहाँ पे चार निया छत्तीस, एक बचा, ये चौदह, फिर होता है चार तिया बारह, फिर कितना बचा दो, और ये चार यहाँ पे आया, तो ये चौबीस कटेगा क्या, चार छः का चौबीस, ये पूरी तरह से कट गया। अब देखिए ये तीन अंकों की संख्या बन गई हमारी, ठीक है। ये जो भागफल है ये यहाँ पे ए, ये बी और ये सी, ये तीनों का मान हमें पता चल गया, ABC के जगह में क्या आएगा। और इन तीनों को ही सवाल में बताया है कि इन तीनों को प्लस करेंगे तो उसका मान क्या आएगा वही बताना है। तो ABC का मान कितना आया है, नौ, तीन और छः, ठीक।
अब इन तीनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, ये नौ और तीन को जोड़े तो बारह, बारह और छः को जोड़े तो अट्ठारह, तो अट्ठारह आएगा किसका मान, A plus B plus C करेंगे तो, तो अट्ठारह हमारा ऑप्शन ए में दिया है, ये ऑप्शन ए, ये हमारा सही हो जाएगा। ऐसे ही और भी सॉल्यूशंस के लिए मेरे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में।